सब्सक्राइब कीजिए gs news चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
बस बानवे तिरानवे दिन है चुकी, सब काम है गए किसानन के संग। पंजाब ते तल चले, हरियाणा में आके ओ मार गहरे गहरे गड्ढे खोद दिए, जेसीबी और पॉकलेन ते गड्ढे खोद मारे, आतंकवादी और गे और गो और फलान और ढिकान क्या क्या है। ग्यारह दौर की वार्ता भी हुई और अब पिछले एक महीना ते तो कोई वार्ता ही ना, सब मामला ऐसा ही है और रोज कोई ना कोई कोई ना कोई नाटक डेली चल लो। जय भीम, जय संविधान। मेरा नाम है विपिन कुमार और क्या हाल चाल है? सब ठीक हैं? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अपनों और अपने को ख्याल रखो और जब टाइम मिले तो वीडियो देखते रहो। अब आ जाओ खबर पे। ये सिलसिला का यूं ही चलतो रहेगो, सियासत अपनी चालन ते कब तक किसानन को छलतो रहेगो। जी हाँ, किसान अपनी मांगन को लेकर तीन महीना ते आंदोलन कर रहे हैं। जो अन्नदाता देश के नैया अन्न पैदा कर रहा है, अब गोही अपनी बोई हुई अन्न को अपने खेत में उजाड़ रहा है। कारण पूछोगे तो kisan andolan को लेकर सरकार के रवैये ते बड़ी निराशा के कारण ऐसो कर रहे हैं। किसान ट्रैक्टर लेके अपने खेत में पहुंच रहे हैं और अपने गेहूं की फसल में ट्रैक्टर चला रहे हैं। किसानन को कहना है कि जनवरी की शुरुआत में गेहूं की फसल की बुवाई करी, जैसे तैसे गेहूं उगाए और पनपन लगे, लेकिन हाथ में पैसा ना होने के कारण लागत नहीं लगा पाए। यही की वजह से फसल पिछड़ गई और अब उनके पास पैसा नहीं है, क्योंकि उनकी धान की फसल पहले ही औने पौने दामन में बिकी है। गन्ना भुगतान भी पिछले साल को अब तक पूरा नहीं मिल पाया है। यही लैया गेहूं की हल्की फसल है, उनके ट्रैक्टर वहां में चल रहे हैं। जाते आधी अधूरी फसल तैयार हुई और वो बर्बाद है गई। अब वो वहां में ट्रैक्टर चला रहे।
फसलों को नष्ट कर रहे हैं ट्रैक्टर।
भाई हमारे यहाँ पर लग गया है बिजली मीटर, हमारे ट्वेल्व का बिजली के मीटर। भाई हमारे पर फसलों में इतना पानी दे, इससे ज़्यादा वजह हमारा बिजली का बिल। भाई इससे ठीक तो फसलों को नष्ट करना, इससे ठीक और क्या। भाई वजह एक तो तीनों काले कानून है और एक हमारे यहाँ सबसे बड़ी दिक्कत है बिजली के बिल की।
क्या वजह है? विरोध विरोध करने के और भी तरीके हैं।
भाई हमारे पर तो यही है भाई, सरकार हमारी सुन नहीं रही।
और तो कर रहे हैं, वहाँ बैठे उनकी नहीं सुन रहा कोई।
और तो शांति तो विरोध तो किसान गाजीपुर सिंघु बॉर्डर इन सारे बॉर्डरों पर कर रहे, ऐसे नहीं सुन रही तो ऐसे तो सुनेगी सरकार हमारी।
बात है, क्या दिखाना चाह रहे हैं आप?
भाई यो मीटर लग रहा भाई, इससे इतना भी ले रहा किसानों को कि खेती करनी तो भर होगी।
हम्म।
भाई कम से कम एक महीने का पंद्रह हजार से सोलह हजार रुपये महीना भी ला रहा है और इतना किसान नहीं दे सकता। एक यह भी वजह है जिससे किसानों ने अपनी फसलें नष्ट कर, नष्ट कर रहा है।
आपको बता दें कि किसान तीन कृषि कानून के विरोध में पिछले तीन महीना से दिल्ली की सीमा पर बैठे हैं। अब कानून को विरोध बढ़ तो जा रहा है और दिल्ली सीमा पर किसान लगातार आंदोलन कर रहे हैं। तो किसानन की महापंचायत भी जारी है। सरकार मान नहीं रही तो किसानन ने विरोध को दायरो बढ़ानो शुरू कर दिया। याते आम जन को भी परेशानी उठानी पड़ रही है। भारतीय किसान यूनियन ने अब कृषि कानून के विरोध में एक बड़ो ऐलान करो है। सिंघू बॉर्डर पर बैठे संयुक्त मोर्चा के पदाधिकारी ने दूध के दाम बढ़ाने की बात कही है। किसान दूध के दामन में बढ़ोतरी करने जा रहे हैं। या के बाद पचास रुपया लीटर बिकने वाला दूध अब दोगुनी कीमत पर यानी कि सौ रुपया लीटर बेचो जाएगा। किसानन को कहना है कि केंद्र सरकार ने डीजल के दाम बढ़ा के किसानन पर चारों तरफ से घेरने को भरसम प्रयास करो है, लेकिन संयुक्त किसान मोर्चा ने तोड़ निकाल लियो है। दूध के दाम दोगुने करने को कड़ो फैसला ले लियो है। अगर सरकार अब भी नहीं मानी तो आने वाले दिनन में आंदोलन को शांतिपूर्वक आगे बढ़ाते हुए हम सब जिनके दामन में भी वृद्धि करेंगे। किसान की आह जो दिल ते लिकरी है, क्या समझते हो कि वो खाली जाएगी? भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत ने मंगलवार को एक सभा को संबोधित करते हुए ये बड़ो बयान दियो है कि कान खोल के सुन लो दिल्ली, ये किसान वही है और ट्रैक्टर भी वही होंगे। अब की बार आह्वान संसद को होगो।
और ये बात हम मंच से कह रहे हैं, या बार चार लाख नहीं चालीस लाख ट्रैक्टर जाएंगे। उन्होंने ये भी कही है कि तिरंगा भी फहरेगो और पार्लियामेंट पर फहरेगो। या कान खोल के सुन लो दिल्ली, कि ट्रैक्टर जाएंगे और वहीं और हल के संग जाएंगे। उन पार्कन में पार्लियामेंट के बाहर जहां साल 1988 में आंदोलन हुआ, जो पार्क हैं वहां के, वहां पर ट्रैक्टर चलेगो, वहां पे खेती होगी। संग ही जो इंडिया गेट है वहां जो पार्क है वहां ट्रैक्टर चलेंगे, खेत की जुताई होगी वहीं पे होगी। या तो बिल वापस ले लो, एमएसपी पे कानून बना दो, नहीं तो घेराबंदी दिल्ली की पक्की होगी। टिकैत के या बयान के कारण सब बहुत चके, सरकार भी सख्ते में है। अब है क्या, बस बानवे तिरानवे दिन है चुकी, सब काम है गए किसानन के संग। पंजाब ते तल चले, हरियाणा में आके वो मार गहरे गहरे गड्ढे खोद दिए, जेसीबी और पोकलेन ते गड्ढे खोद मारे, मार दुनिया भर को सरकारी पानी परो उन पे, जैसे तैसे करके दिल्ली के बॉर्डर पे आए। बॉर्डर पे आए तो उनके नामकरण संस्कार है गए दुनिया भर के। खालिस्तानी फंडिंग चाइना ते है रही है, पाकिस्तानी और आतंकवादी और गे और गो और फलान और ढिगान, क्या क्या है। ग्यारह दौर की वार्ता भी हुई और अब पिछले एक महीना ते तो कोई वार्ता ही ना है, सब मामला ऐसा ही है और रोज कोई ना कोई कोई ना कोई नाटक डेली चल लो, तो किसान हूँ परेशान है गए। अब सरकार ने क्या सोच रखी है कि तो देखो बड़े लोगन की बात हो तो कछु भी सोच सकें, ठीक है साहब, बाकी तो आप समझदार हो। अब आ जाओ आगे। वहीं भारतीय किसान यूनियन के प्रमुख नरेश टिकैत ने कही है कि दिल्ली बॉर्डर पर पश्चिम यूपी के किसान तो बड़ी तादाद में शामिल है रहे हैं, लेकिन पूर्वी यूपी के किसानों को वहां पहुंचने में हजारों किलोमीटर को सफर तय करना पड़ रहा है। या लैया हम यूपी के तमाम जिले में किसान पंचायत कर किसानों को कृषि कानून के बारे में बता रहे हैं। नरेश टिकैत ने कही है कि नए कृषि कानून ते छोटे किसानों को ज़्यादा नुकसान होगो। नरेश टिकैत ने आगे कही है कि हम छोटे किसानों को बचाना चाहें, बड़े किसान तो फिर भी बच जाएंगे। अब वहीं के आंदोलन सरकार और सत्तारूढ़ पार्टी bjp की नैया चुनौती बढ़ा सके है।
पश्चिम यूपी ते ज़्यादा पूर्वांचल के किसानों की हालत दयनीय है। यहाँ न तो पश्चिम यूपी की तरह मंडी है और न ही उचित उनकी फसल की कीमत मिल पावे। वहीं बस्ती के बेल्ट में गन्ना की फसल अच्छी हो, लेकिन सरकार ने मूल्य न बढ़ा के ऐसे में किसानों की अपनी नाराजगी और मूल्य रखी है। भारतीय किसान यूनियन की पंचायत और भी ज़्यादा बढ़ सके हैं। यूपी में पंचायत चुनाव है और अगले ही साल विधानसभा चुनाव है। ऐसे में किसान महापंचायत सरकार के नैया परेशानी होना स्वाभाविक है। अब है क्या, अब जब किसानन को इतनी दिक्कत है रही है, इतनी परेशानी है रही है, सब कछु है लियो, तो कि वो अपना कछु ना कछु तो करेंगे भाई। इन पे और क्या है, विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, यहाँ कर रहे हैं, बाहर कर रहे हैं, अंदर दिल्ली में जान ना दे रहे तो अपना गांव गांव घूम रहे हैं, अलग अलग जिले में जा रहे हैं, अलग अलग प्रदेश में जा रहे हैं, जहाँ इलेक्शन है रहे हैं वहाँ की बात है रही है बंगाल की, क्या वहाँ जाएंगे। अब गए चार लाख ट्रैक्टर ना चालीस लाख जोड़ेंगे, तो अपनी कोशिश में लगी हुई। अब देखोगे तो आने वाला वक्त ही बतावेगा कि क्या हो, ठीक है ना। आ जाओ आगे। एक ऐसे समाज में नब्बे दिन ते कृषि कानून के विरोध के दौरान अंबानी और अडानी के नाम ते भी नारे लगा रहे हैं। rahul gandhi हम दो हमारे दो के आरोप मढ़ रहे हैं। अमित शाह अहमदाबाद में एक क्रिकेट स्टेडियम को नाम Narendra Modi क्रिकेट स्टेडियम रख रहे हैं, जाके भीतर एक छोर को नाम रिलायंस एड और दूसरे छोर को नाम अडानी एड। kisan andolan ने अगर गांव-गांव घर-घर पहुंचा दी हो, सरकार अडानी अंबानी को सब भेज देगी। Narendra Modi स्टेडियम भी क्रिकेट के जरिए उन्हें गांव घरन में अडानी और अंबानी को नाम लेके पहुंचेगा। अब जनता जो समझे, लेकिन ये कानून अब सरकार के गले की फांस बन चुकी है और अब महंगाई भी आवे वाली है और आई गई है। ऐसे में देखने वाली बात ये होगी कि किसान मोर्चा द्वारा शांतिपूर्ण तरीका ते आंदोलन को कैसे और धार दी जाए। अब तक की गई अपडेट ही, लेकिन जाते जाते जिंदा है तो दिल्ली आ जा, आंदोलन में शामिल हो। ये बात मैं नहीं कह रहा हूँ कि जन कवि, मशहूर जन कवि बल्ली सिंह चीमा को गाजीपुर बॉर्डर ते आह्वान है। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
मौत के डर को छोड़ छाड़ के, मौत के डर को छोड़ छाड़ के, तू जीने के काबिल हो। जिंदा है तो दिल्ली आ जा, इन जिंदा है तो दिल्ली आ जा, संघर्षों में शामिल हो।
जा धर्म से ऊपर उठ जा, जा धर्म से ऊपर उठ जा, इंसानों में शामिल हो। जिंदा है तो दिल्ली आ जा, संघर्षों में शामिल हो। जिंदा है तो दिल्ली आ जा, संघर्षों में शामिल हो।
सब्सक्राइब कीजिए gs news चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।